Congress की बैठक में एक बार फिर जिलाध्यक्षों और कार्यकर्ताओं की नाराजगी सामने आई है। कल एक ओपन बैठक में कई जिलाध्यक्षों ने सरकार और संगठन दोनों पर उपेक्षा का आरोप लगाया है। एक जिलाध्यक्ष ने तो यहां तक कह दिया कि कार्यकर्ताओं की असंतोष की वजह से ही अजीत जोगी की सरकार और Raman Singh की सरकार गई थी। यदि बातें नहीं समझी गई तो मंत्रियों का काम आगे बिगड़ेगा।
रायपुर Congress के प्रदेश कार्यालय राजीव भवन में शनिवार को प्रदेश पदाधिकारियों और जिलाध्यक्षों की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें Congress के Chhattisgarh प्रभारी पीएल पुनिया, सीएम Bhupesh Baghel और प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम सहित तमाम वरिष्ठ नेता और पदाधिकारी शामिल हुए। मुख्य एजेंडे पर बात रखने के बाद सीएम Bhupesh Baghel वहां से चले गए। उसके बाद संगठन को लेकर बात शुरू हुई तो पदाधिकारियों की नाराजगी एक एक कर बाहर आने लगी। कहा गया, कार्यकर्ता उदास है, नियुक्तियां संगठन से पूछकर नहीं हो रही हैं। उनके जिले की मंडियों में संचालक समिति बनी, इसमें अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति हुई है। इन नियुक्तियों से पहले उन लोगों से पूछा तक नहीं गया। नियुक्तियों का पता भी अखबार से चलता है। निगम मंडलों में 2200 नियुक्तियों की बात थी, लेकिन इसकी सूची 400 पर अटक गई। एक जिलाध्यक्ष ने कहा, हम जब विपक्ष में थे तो प्रशासन की हिम्मत नहीं होती थी हमारी बात काटने की, पर अब तो कोई सुनवाई ही नहीं है। इसकी वजह से 2023 में परेशानी आएगी। एक जिलाध्यक्ष ने कार्यकर्ताओं के नाराजगी की बात की और कहा, अजीत जोगी की सरकार क्यों गई थी? Raman Singh चाउर वाले बाबा कहलाते थे, मोबाइल बांटे, फिर भी उनकी सरकार क्यों गई? यह सब कार्यकर्ताओं के असंतोष की वजह से हुआ। यह बातें समझी नहीं गई। बिगड़ेगा उनका जो मंत्री हैं, हमारा क्या है, हम तो कार्यकर्ता हैं।